हिंदी सुलभ भारती सातवीं कक्षा, पाठ तीसरा, दादी माँ का परिवार। इस पाठ का आज हम स्वाध्याय देखने वाले हैं। पहला प्रश्न देखो, घटना के अनुसार क्रम लगाकर लिखो। यहाँ हमें कुछ घटनाएँ दी गई है। इन घटनाओं को पहले पढ़ो और इनका उचित क्रम देखकर इन्हें फिर से लिखो। वाक्य देखो कौन कौन से हैं। चिंकी ने भी दो बेटों का उपहार दिया, एक साथ उड़ने को रहेंगे तैयार। टीनू मीनू चुस्कू मुस्कू खेलने लगे। घर के आँगन में बरगद का पेड़ था। अब हम इन वाक्यों का उचित क्रम लगाते हैं। पहला वाक्य देखो, घर के आँगन में बरगद का पेड़ था। दूसरा, चिंकी ने भी दो बेटों का उपहार दिया। तीसरा, टीनू मीनू चुस्कू मुस्कू खेलने लगे। चौथा, एक साथ उड़ने को रहेंगे तैयार। अगला प्रश्न देखो, दूसरा, एक दो वाक्यों में उत्तर लिखो। इनमें से पहला, चिड़िया कहाँ रहती थी? उत्तर, चिड़िया घर के आँगन में बरगद के पेड़ पर घोंसला बनाकर रहती थी। दूसरा प्रश्न, बहेलिया कब ठगासा रह गया? उत्तर, जब सभी पक्षी एक साथ जाल लेकर उड़ गए तब बहेलिया ठगासा रह गया। तीसरा प्रश्न, दादी माँ सुबह उठकर क्या करती? उत्तर, सुबह उठकर दादी माँ घर बुहारती, संवारती, आँगन में आसन धरती, खाना बनाती, खाती, परिवारजनों से बतियाती। अगला प्रश्न, चुस्कू मुस्कू ने किससे जाल काटा? उत्तर, चुस्कू मुस्कू ने अपने पैने दांतों से जाल काटा। अगला प्रश्न देखो, भाषा की ओर निम्नलिखित शब्दों के वचन बदलकर वाक्य में प्रयोग करके लिखो। यहाँ हमें कुछ शब्द दिए गए हैं, उन शब्दों का हमें वचन बदलना है और फिर उनका वाक्य में प्रयोग करना है। पहला शब्द देखो, थैली, उसका अनेक वचन है थैलियाँ।
दूसरा शब्द, पंखा। इसका अनेक वचन है पंखे। दीवार, इसका अनेक वचन दीवारें। राजा, इसका अनेक वचन राजा ही आता है। वस्तुएँ, यह अनेक वचन है, इसका एक वचन वस्तु होता है। भेड़िया, यह अनेक वचन है, इसका एक वचन भेड़िए आता है। बहू, यह एक वचन है, इसका अनेक वचन बहुए होता है। रोटी, इसका अनेक वचन रोटियाँ होता है। अब हम इनका वाक्यों में प्रयोग करते हैं। पहला देखो, थैलियाँ, थैली। हमें पॉलीथीन के स्थान पर कपड़े की थैली का प्रयोग करना चाहिए। दूसरा, पंखा, उसका अनेक वचन पंखे। दोनों पंखे खराब हो गए हैं। तीसरा, दीवार, दीवारें। पुताई के बाद घर की दीवारें चमक उठी। चौथा, राजा, इसका अनेक वचन राजा। दशरथ एक प्रतापी राजा थे। अगला देखो, वस्तुएँ, वस्तु। किसी प्राणी और वस्तु के नाम को संज्ञा कहते हैं। भेड़िया, भेड़िए। सभी भेड़िए आगे से डरकर शिकार छोड़कर भाग गए। बहू, बहुएँ। तीनों बहुएँ दिन रात बीमार सास की सेवा में लगी रहती है। रोटी, रोटियाँ। डिब्बे में रखी सारी रोटियाँ बंदर ले गए। बच्चों, स्वाध्याय लिखने के बाद वचन किसे कहते हैं ये जरा जान लो। शब्द के जिस रूप से संज्ञा की संख्या का बोध होता है उसे वचन कहते हैं। वचन के दो प्रकार है, पहला है एक वचन और दूसरा बहुवचन। एक वचन किसे कहते हैं देखो, किसी एक व्यक्ति, वस्तु या स्थान का बोध कराने वाले शब्द को एक वचन कहते हैं। जब भी हमें किसी शब्द से सिर्फ एक व्यक्ति या एक वस्तु का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? एक वचन कहते हैं। जैसे देखो, कलम, नदी, लड़का, बिल्ली, गुलाब, लुटिया, गधा, तलवार, कहानी, पुस्तक, आँख, कमरा, आदत, संस्कृति, जूता, कौवा, सखी, परीक्षा, भैंस, वस्तु आदि। तो इन शब्दों से हमें यह वस्तु या व्यक्ति सिर्फ एक है, इसका हमें बोध होता है। इसलिए यह सारे शब्द एक वचन है। बहुवचन किसे कहते हैं? देखो, अनेक व्यक्ति, वस्तुओं या स्थानों का बोध कराने वाले शब्द को बहुवचन कहते हैं। यानी कि जिस शब्द से हमें व्यक्ति और वस्तु अनेक है ऐसा पता चलता है तो उस शब्द को बहुवचन कहते हैं। जैसे देखो, घटनाएँ, कलमें, नदियाँ, गौवें, लड़के, बिल्लियाँ, लताएँ, बकरियाँ, बूंदे, राशियाँ, धातुएँ, पुस्तकें, वधुएँ, तिथियाँ, कारखाने, गुड़ियाँ, ऋतुएँ, अंगूठियाँ, परीक्षाएँ, मोहल्ले आदि। तो यहाँ इन शब्दों से हमें यह वस्तु और व्यक्ति अनेक है इसका ज्ञान हमें होता है। इसीलिए यह सारे शब्द बहुवचन हैं।